हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 03 का दिसंबर 2022 के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने वाले हैं। दोस्तों, अगर हम अपनी बुक MHI 03 के बारे में बात करें तो इस बुक के अंदर में हमें हिस्टोग्राफी इतिहास लेखन पढ़ना होता है। इसके अंदर हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि इतिहास को लिखा कैसे जाता है, इतिहास को लिखने की प्रक्रिया क्या होती है, कौन-कौन सी विचारधाराएं होती हैं, उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। अगर आज के हम अपने क्वेश्चन पेपर के बारे में बात करें तो इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने के लिए हमें तीन घंटे का टाइम मिलता है। टोटल हमें सौ नंबर के पेपर को अटैम्प्ट करना होता है। फाइव क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, आपको सॉल्व दस में से पाँच क्वेश्चन को सॉल्व करने होते हैं। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको हमेशा याद रखना है, हर एक क्वेश्चन का जो आंसर आप लिखोगे आप वर्ड लिमिट को फॉलो करते हुए लिखोगे और आपको पाँच सौ वर्ड लिमिट के अंदर में ही अपना आंसर कंप्लीट करना है, तभी आपको नंबर प्रॉपर मिलेगा। चलिए हम अपना क्वेश्चन पेपर को स्टार्ट करते हैं। जो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन आता है जिसके अंदर हम बात करते हैं इतिहास लेखन की रानकेवादी परंपरा क्या है, एक समीक्षक नात्मक टिप्पणी लिखी है। रानकेवादी परंपरा होता क्या है, इसके बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं। देखो, रानकेवादी का जो पूरा नाम है लियोपोल्ड फॉन रानके करके इनका पूरा नाम है, ठीक है। रानकेवादी अगर परंपरा आता है तो भी इसके अंदर में आप लियोपोल्ड रानके के बारे में बताओगे, या फिर कई बार पूछ लिया जाता है, थोड़ा घुमा के पूछा जाता है कि अनुभावात्मक जो अनुभव होता है ना, अनुभावात्मक इतिहास लेखन के बारे में बताइए, अनुभावात्मक इतिहास लेखन के जनक के ऊपर में टिप्पणी लिखिए, तो भी आप यहाँ पे इन्हीं के बारे में बताओगे। जो इसका लियोपोल्ड रानके हैं, लियोपोल्ड रानके, इनका जो जन्म होता है सत्रह सौ पंचानवे में इनका जन्म होता है और टोटल अठारह सौ छियासी तक में ये जीवित रहते हैं और इस तरह से पूरा ये टाइम पीरियड इनका रहता है। साथ साथ में आप देखोगे कि ये जो विचारधारा था उन्नीसवीं शताब्दी के अंदर में बहुत ज़्यादा फली फूली, एक जर्मन इतिहासकार थे लियोपोल्ड रानके, ठीक है। इसके अंदर में था क्या, इन्होंने जो बाकी इतिहासकार उस समय एग्जिस्ट कर रहे थे उनसे थोड़ा अलग हटकर इनकी विचारधारा रखी गई। इनको अनुभवात्मक जो विचारधारा है, अनुभवात्मक इतिहास लेखन है, उसके जनक के तौर पर भी जाना जाता है। अगर आप इसके अंदर में बात करोगे, ये सर्वप्रथम सबसे अलग नई विचारधारा के साथ में, नई परंपरा के साथ में इतिहास लेखन की शुरुआत करते हैं, ठीक है। कुछ नए तौर तरीकों के हिसाब से इतिहास लेखन की शुरुआत करते हैं। इनके दृष्टिकोण के अंदर में नए तरीके से इतिहास को लिखा जा रहा था इनके शर्तों पे। रानके की मान्यता थी कि उनको खुद की शर्तों पर अतीत को समझना चाहिए। जो अतीत को आप पास्ट को समझते हैं, हिस्ट्री के अंदर में हम करते क्या हैं, हम हिस्ट्री को ही तो, पास्ट को ही तो समझते हैं ना, इतिहास को ही समझते हैं ना कि पीछे जो बीत चुका है, जो इंसिडेंट हो चुका है वो किस प्रकार का है, उसको समझने की कोशिश करते हैं। तो लियोपोल्ड रानके ने ये माना, अपनी शर्तों पर उसको स्टडी करने की कोशिश करी कि किस तरीके से उसको समझा जा सकता है। साथ साथ में वो कहते हैं कि जो बीते हुए युग है ना, वर्तमान की शर्तों पर बीते हुए युग की प्रवृत्तियों को हम व्यवहार में नहीं ला सकते, नहीं समझ सकते। मतलब आज के जो कंडीशंस हैं उसके हिसाब से आप पीछे की चीज़ों को नहीं समझ सकते। मान लो आज किसी के पास फ़ोन है, ठीक है, वो जियो फ्री में चला रहा है, ठीक है, आज के हिसाब से आप पीछे का नहीं देख सकते, पीछे का नहीं चल सकते, या पीछे के हिसाब से आज का नहीं सोच सकते। पीछे आज से अगर दस साल पहले जाते हो तो दस साल पहले क्या था कि आपको net के लिए पे करना पड़ता था। हम पहले स्क्रैच कार्ड डलवाते थे, तीस रुपये में मेरे पास एयरसेल की सिम थी, तीस रुपये में एक वीक के लिए मुझे तीस एम बी मिलता था डाटा, और तीस एम बी एक मतलब पूरा एक सप्ताह चलता भी था। तीस एम बी, तीन सौ एम बी मिलता था, तीन सौ एम बी टोटल एक वीक चलता था, सात दिन चलते थे।
और आज क्या है कि सुबह से लेकर शाम तक में पाँच सात जी बी आठ जी बी खत्म होता है। तो ना पीछे को देखकर आप आगे को स्टडी कर सकते हो, ना आगे को देखकर पीछे को स्टडी कर सकते हो। तो ये कहते हैं कि जिस जिस चीज़ को स्टडी कर रहे हो उसको उसी हिसाब से समझना पड़ेगा। अगर अतीत को स्टडी कर रहे हो, पास्ट को स्टडी कर रहे हो, तो आपको पास्ट की शर्तों के हिसाब से कि उस समय के क्या इन्वायरमेंट था, क्या कंडीशन था, उसके हिसाब से अपने आप को ढाल कर उसको समझना पड़ेगा। ठीक है, तो इस चीज़ के बारे में लियोफोर्ड रानके बोलते हैं। लियोफोर्ड रानके की अगर आप विचारधारा को पढ़ोगे तो इसमें बहुत सारी चीज़ें बताई गई है। उनको एक अनुभवात्मक जो अनुभववादी इतिहासकार के तौर पे जाना जाता है, उनकी मान्यता दी जाती है। साथ साथ में उनको जो उनका माध्यम था, अनुभव का माध्यम था, ज्ञान की प्राप्ति थी, वो केवल केंद्र केंद्रित नहीं थी, मतलब एक जगह पे स्थिर नहीं थी, वो अलग अलग जगह के हिसाब से बताते थे। मतलब जगह नहीं, यहाँ पे हम प्लेस की बात नहीं कर रहे, मतलब कितना विक, विस, विकासशील था वो उसके बारे में बात कर रहे हैं। एक जगह केंद्रित मतलब क्या, लिमिटेड नहीं थी उनकी जो ज्ञान का सोर्स था, ये मानते हैं। ठीक है, वो कहते हैं कि उस काल में जो लोग विशेष थे, अनुभवों के आधार पर मूर्ति मूर्तिमान होते थे। अनुभव के आधार पर किस तरह का एक्सपीरियंस है उसके आधार पर वो चीज़ें करते हैं। जब हम हिस्ट्री लिखने की बात करते हैं तो वहाँ पे अनुभव का एक बहुत बड़ा रोल होता है, बहुत बड़ी आ, मतलब एक इंपॉर्टेंट प्लेस रहता है अनुभव का, एक्सपीरियंस का, कि यार ये चीज़ ना इस तरीके से दिख रही है तो मतलब इसका मतलब ये हो सकता है। तो अनुभव के आधार पर ये लिखने की कोशिश करते हैं, जिसके कारण से इनको अनुभववादी इतिहास लेखन भी बोला जाता है। ठीक है, तो आप इसको अच्छे से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इसको मैंने वीडियो The E Nub की जो आपको एम एच आई जीरो थ्री की प्लेलिस्ट दिखेगी, वहाँ पे मैंने बहुत अच्छे तरीके से रानकेवादी के एक अलग से ही पूरा टॉपिक क्लियर कर रखा है, तो आप उसको भी देखना, जिससे आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। हमारा जो दूसरा क्वेश्चन होता है यहाँ पर, प्राचीन भारत में इतिहास लेखन की परंपराओं की विवेचना कीजिए। प्राचीन भारत के अंदर में इतिहास लेखन कैसे लिखा जाता था, इतिहास लिखा कैसे जाता था, इसके बारे में हम बात करते हैं। देखो, सबसे पहले जब भी हम प्राचीन भारत के बारे में बात करते हैं ना, तो यहाँ पे बहुत सारे मतभेद हैं। मतभेद किस प्रकार के, जो भी आधुनिक इतिहासकार आए उन वो मानते हैं कि प्राचीन भारत का इतिहास लेखन की कोई विधि नहीं रही होगी, उनका खुद का अपना कोई इतिहास नहीं रहा होगा, ये मानकर चलते हैं, जिसके का जिसकी हमें सख्त आलोचना करनी चाहिए एज ए स्टूडेंट और एज ए मतलब सिटीजन ऑफ इंडिया। ठीक है, हमें खुलकर आलोचना करना चाहिए। रीज़न ये है कि अगर हमें किसी चीज़ मतलब उन्होंने सही तरीके से स्टडी नहीं करने की कोशिश करी, जैसे देखो मैं यहाँ पे कुछ आपको एग्जांपल देता हूँ। मुगल कालीन के समय पे काफ़ी सारे इतिहासकार आए जो अरबी थे, अरब के लिखने वाले थे, फारसी थे, अरबी थे, वो आए। अंग्रेजी टाइम पे भी बहुत सारे इतिहासकार आए। ठीक है, उन्होंने ये माना कि जो भारत का इतिहास लेखन का कोई मतलब साक्ष्य नहीं है, इतिहास लेखन की कोई वो प्रमाण नहीं है, ठीक है, कोई उस तरह के पुस्तक नहीं है जिससे आप भारत की इतिहास लेखन को समझ सको। भारत के जितने भी जो कहानी है, किस्से हैं, वो सिर्फ किस्से कहानियों तक ही लिमिटेड है। जितने भी इतिहास है वो सिर्फ किस्से कहानियों तक लिमिटेड है और मनगढ़ंत मानकर वो सारे इतिहास कर चलते हैं कि ये सारी जो किस्से कहानियाँ क्या है, मनगढ़ंत है, सारी बनाई हुई हैं, फैब्रिकेटेड है, ये मानकर चलते हैं। साथ साथ में वो ये कहते हैं कि अगर आप चलो उन कहानियों को अगर हम बिलीव भी कर लें, फॉर एग्जाम्पल मान लिया किसी कहानी को कि वो कहानी सच है, पर उस कहानी के लिए कोई डेट टाइम का वो मेंशन ही नहीं है कि यार कौन से टाइम पीरियड में घटना घटी, ठीक है। तो ये चीज़ें रहती हैं। और चलिए इसके बारे में भी हम आगे डिस्कस करें कि क्यों इस तरह की चीज़ें थी, क्या रहा, डेट टाइम क्यों नहीं होता था। ये तो क्वेश्चन बनता है भैया कि अगर आप हिस्ट्री पढ़ रहे हो और डेट टाइम ही नहीं है तो कैसे स्टडी करोगे। तो डेट टाइम ना होने के पीछे एक रीज़न ये रहता था कि भारत का जो इतिहास आप पढ़ोगे तो उसके अंदर में युग के अंदर में हम बात करते हैं, एक पूरा एरा की बात करते हैं कि इस एरा के अंदर में ये हुआ, सतयुग में ये हुआ, कलयुग में ये हुआ, ठीक है, द्वापर में ये हुआ, त्रेता में ये हुआ, इस तरह से युगों में बटा हुआ है। प्रॉपर हम एक बात करते हैं, एक पर्सन के हिसाब से हम डिफाइन करते हैं युग को, कई बार कई बार युग के हिसाब से डिफाइन करते हैं। मौर्य काल के अंदर में ये हुआ, मौर्य काल किस टाइम पीरियड में चला मुझे नहीं पता, मान के चलते दो सेकंड के लिए, ठीक है। हम मान लो कोई योजना बताते हैं कि इस ये वाला चीज़ ऐसे हुआ, तो अब क्या योजना बताने के लिए अब मुझे उस डेट की जरूरत नहीं पड़ेगी, सीधा बोल दूंगा मौर्य काल के अंदर में ये हुआ, वो देख लेगा, समझ लेगा क्या हुआ, ठीक है। अब जैसे मान लो जनधन खाते खुले, तो जनधन खाते खुले तो मैं क्या बोलूँ, जवाहरलाल नेहरू टाइम के खुले? नहीं भैया, मोदी टाइम पीरियड के अंदर में जब मोदी जी प्रधानमंत्री थे तब जनधन खाता खुला, ठीक है, जब उज्ज्वला योजना आई, तो इस तरीके से आप उसको वहाँ पे बता सकते हैं। तो यहाँ पे भारत के इतिहास के अंदर में ये देखा गया, लिखने का तरीका ये था या बताने का तरीका ये था कि युगों को वहाँ पे बात की जाती थी युग के आधार पर, या फिर डेट टाइम पीरियड के आधार बजाय पर्सन के नामों का उपयोग किया जाता था कि इस टाइम पीरियड में ये चीज़ें इस प्रकार से घटित हुई, ठीक है, इस तरीके से देखा जाता था, जिसके कारण से जो बाहर से आने वाले इतिहासकार थे, चाहे अंग्रेजी इतिहासकार की बात करो, पश्चिमी जो इतिहासकार थे या फिर अरबी फारसी इतिहासकार थे, उन्होंने इस चीज़ को नकारा, ठीक है। अब देखो भारत के इतिहास के बारे में हमें जानकारी के स्रोत क्या हैं, तो बहुत विस्तृत भारत का जानकारी का स्रोत मिलता है, इतना बड़ा कि आप उसको समझ नहीं सकते, ठीक है। हमारे पास 18 से ज़्यादा उपनिषद हैं, ठीक है, ग्रंथ हैं, वेद हैं, ठीक है, हमारे महाभारत, रामायण, इस तरह के बड़े पुराण हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो बौद्ध धर्म, जैन धर्म, ठीक है, और मौर्य साम्राज्य के आसपास के टाइम पीरियड की मतलब हज़ारों किताबें आपको मिल जाएंगी, जिसके बेसिस पे आप भारत के इतिहास को समझ सकते हो कि भारत है क्या। तो इस क्वेश्चन को मैंने पहले करवा रखा है, ऑलमोस्ट जितने भी इस पेपर के अंदर में क्वेश्चन है ना, सभी को मैंने बहुत डिटेल में कवर करवा रखा है। तो एक बार आप मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि इस क्वेश्चन पेपर की वीडियो देखने के बाद आपको उस वीडियो को जरूर देखें, जिससे आपको चीज़ें समझ में आए और बारीकी से आप समझ पाओ, ज़्यादा से ज़्यादा समझ पाओ, जिससे आप अच्छे से लिख पाओ, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड, जहाँ पे हम बात करते हैं कारण कार्य संबंध क्या है, ठीक है। इतिहास लेखन में कारण कार्य संबंध को स्थापित करने के लिए प्रयुक्त विधियों की विवेचना कीजिए। अब देखो कारण कार्य संबंध होता क्या है, ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें कई सारे इतिहासकार आते हैं जो इसके ऊपर में बात करते हैं। यहाँ पे सिंपल सा एक डेफिनेशन ये समझो कि किसी घटना के घटित होने में जो परिस्थितियां जिम्मेदार होती हैं उसी को हम कारण कहते हैं। कोई घटना घटी, आज मैं वीडियो क्यों बना रहा हूँ, ठीक है, अभी सुबह के आठ बज के तेरह मिनट हो रहा है मेरे स्क्रीन पर, ठीक है, और मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। नॉर्मली जो मेरा टाइमिंग था सो के उठने का वो थोड़ा लेट होता है, बट अभी मैं उठकर वीडियो बना रहा हूँ। अभी मैंने पीछे रात में एक एक बजे जाके वीडियो बना रहा हूँ, जबकि मैं सो जल्दी जाता हूँ, लेट भी उठ रहा हूँ। तो इस तरह का आलस से भरपूर जो है मेरा डेली लाइफ चल रहा था अभी कुछ टाइम से, पर एग्ज़ाम एक तारीख से स्टार्ट हुआ है और एक तारीख से पहले से ना सारा कुछ बंद होकर रात में भी जगना है, सुबह भी उठ के पढ़ना है। क्यों है? क्योंकि इसके पीछे कारण है। कारण ये है कि एग्ज़ाम चल रहा है। तो कहते हैं कि किसी भी घटना के घटित होने में जो परिस्थितियाँ जिम्मेदार होती है उसी को हम कारण कहते हैं। परिस्थितियाँ कौन सी जिम्मेदार है भैया? एग्जाम चल रहा है, ये परिस्थिति मेरे लिए जिम्मेदार है जिसके कारण से मुझे ये काम करना पड़ रहा है। ठीक है, मुझे मतलब करना पड़ रहा है, मतलब मजबूरी नहीं है, मुझे शौक है, मुझे अच्छा लगता है, मज़ा आता है। ठीक है, इंटरेक्ट होते हैं जब आप पढ़ाते हैं किसी को मज़ा आता है, सिखाते हैं हम किसी को मज़ा आता है, किसी की हेल्प करते हैं तो मज़ा आता है कि हाँ अच्छा लगता है, फीलिंग अच्छी लगती है। जब एग्ज़ाम देकर कोई बच्चा आता है ना, और मेरे ग्रुप में जो The E Nub का ग्रुप है उसके अंदर में अगर ये बोल देता है ना कि सर मेरा एग्ज़ाम बहुत अच्छा गया, ठीक है, जो आपने पढ़ाया था वो आ गया, तो फिर दिल में ऐसा लगता है ना यार बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, मतलब खुद बस इतना ही लगता है, बस इतना ही भगवान, बस यही चाहिए। ठीक है, तो वो बहुत इंटरेस्टिंग फीलिंग होती है, कभी आप फील करना। ठीक है, और यहाँ पे ये भी सजेशन दूंगा कि अगर अभी आपके एग्जाम है, अभी तक आपके एग्जाम खत्म नहीं हुए, तो अगर आप The E Nub के ग्रुप से जुड़ना चाहते हो तो कमेंट कीजिएगा, मैं आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप जुड़ सकते हो। वहाँ पे बहुत सारे बच्चे हैं, आपस में सॉल्व करते हैं डाउट्स को, प्रॉब्लम्स को। अगर कोई डायरेक्टली कोई प्रॉब्लम होता है तो मुझसे भी पूछते हैं, मैं भी वहाँ पे डाउट रिप्लाई करता हूँ। ठीक है, तो मैं हमेशा ट्वेंटी फोर इंटू सेवन वहाँ पे एक्टिव रहता हूँ, तो आप उनसे डायरेक्टली मुझसे वहाँ पे इंटरेक्ट करके क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। हमारा जो क्वेश्चन है यहाँ पे कारण कार्य संबंध। कारण कार्य संबंध मतलब क्या? कोई भी घटना घट रही है तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण होगी, उसके कोई ना पीछे परिस्थिति जिम्मेदार होगी, तो उस घट उस परिस्थिति को हम कारण मान के चलते हैं। तो इसी तरीके से हम हिस्ट्री को स्टडी करते हैं कि उसने उसको मारा तो मारने के पीछे कारण क्या भैया, ये वाला ऐसा हुआ तो हुआ क्यों भैया, कारण क्या है, उस कारण को स्टडी करते हैं और वही इतिहास लेखन के अंदर में कारण कार्य संबंध कहलाता है। ठीक है, जब हम दोनों के रिलेशंस को बताते हैं ना, कारण और कार्य के रिलेशन को बताते हैं कि ये कारण था जिसके कारण से ये कार्य घटित हुआ, ये कार्य था जिसके कारण से इस कार्य का घटित होने के पीछे ये कारण था, तो उन दोनों के रिलेशन को जब हम बताते हैं तो उसको हम कारण कार्य संबंध बोलते हैं। ठीक है, समझ में आता है। अब इसकी कारण कार्य संबंध की जो स्थापित करने की प्रयुक्त विधियों के बारे में हम बात करें तो पूरा किस तरीके से लिखा जाता है इसके बारे में हम बोल रहे हैं। तो यहाँ पे कई सारे इतिहासकार आते हैं। जब इसको आप एक्सप्लेन करोगे ना तो सबसे पहले आप कारण कार्य संबंध है क्या वो एक्सप्लेन करो, फिर उसके बाद जो कई सारे इतिहासकार आते हैं उनके बारे में बताओ। जैसे ई एच कार करके एक और एक इतिहासकार आते हैं जो कहते हैं कि बिना कारण के कोई घटना घटित नहीं हो सकती है, ई एच कार का मानना था। ठीक है, कार लिखते हैं कि इतिहास का अध्ययन कारकों का अध्ययन है। ठीक है, कारणों का अध्ययन है। इतिहास का मतलब पढ़ना क्या कि मौर्य काल में क्या हुआ, अशोक सम्राट ने किस प्रकार से, मतलब वो हम कारणों को पढ़ रहे हैं कि क्या कारण थे, ठीक है, उन रीजंस को पढ़ रहे हैं। इतिहास को पढ़ना मतलब क्या, कारणों का अध्ययन करना, ये माना ई एच कार ने। अरस्तु भी आते हैं, अरस्तु जैसे जो इतिहासकार थे उन्होंने ये माना कि कार्य कारण के संबंध में कहा है कि कारणों के अभाव में किसी घटना का होना या ना होना संभव नहीं है। ठीक है, अगर मान लो कारण ही नहीं है, मैंने आपको चपेट मार दिया कि कोई स्टूडेंट है, मैंने मतलब कोई सॉरी स्टूडेंट को क्यों मारना, मान लो किसी व्यक्ति से लड़ाई हुई, उसको हमने चपेट मार दिया, उसने किसी को मार दिया, तो मारने के पीछे कोई ना कोई तो रीज़न होगा ना। मैंने पहले ही बता दिया रीज़न क्या हुई, रीज़न लड़ाई हुई, ठीक है। तो बिना कोई कारण के कोई घटना घटती नहीं है, ठीक है। कई बार होता है ना कि हम रास्ते में किसी से टकरा जाते हैं, बहस होती है, तो पूछते भाई क्या हुआ, तो ऐसी, अरे ऐसी कुछ नहीं होता भैया, कोई ना कुछ तो रीज़न होगा, या फिर तू पागल है, यही तेरा कारण है, ठीक है। तो कुछ ना कुछ रीजंस रहते हैं जिसके बाद घटना घटती है, ये अरस्तु का मानना था। अगर रीजंस नहीं है तो घटना घट ही नहीं सकती, ये मानकर चलते हैं। इसी के साथ साथ में आप देखोगे तो बहुत सारे इतिहासकार यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे आपको, जिसमें हेरोडोटस हैं। हेरोडोटस का मानना था कारण कार्य संबंध को सहमति देते हैं, वो एक्सेप्ट करते हैं कि हाँ इस तरीके से बढ़ रहा था। वहीं पर यूनानी इतिहासकार थूसीसाइड थूसीदेसिस भी मिलेंगे आपको, जो हम बोलते हैं कि कारण कार्य संबंध का पूर्ण ज्ञान नहीं था उनको, ठीक है, पर उसी के रूप में व्याख्या करते हैं। मॉन्टेस्क्यू भी दिखते हैं आपको, जी बैरक भी मिल जाएंगे आपको यहाँ पर, इतिहास स्टुअर्ट मिल हो गए, और भी बहुत सारे इतिहासकार हैं जो इन सब के ऊपर में अपनी विचारधारा प्रकट करते हैं। आप उसको पूरी तरह से एक्सप्लेन करोगे तो बताएंगे किस तरीके से इसका उपयोग किया जाना था, प्रयुक्त विधि क्या है कारण कार्य का इस्तेमाल करने का, वो उस तरीके से आपको यहाँ पे पूरा एक्सप्लेन करके लिखना है। इसका भी प्रॉपर एक अलग वीडियो बना रखा है मैंने, इसको भी जरूर देखें जिससे आपको डिटेल में समझ में आए। क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में हम बात करते हैं परंपरागत चीनी इतिहास लेखन की प्रमुख विशेषताओं के बारे में। परंपरागत चीनी इतिहास लेखन होता क्या है, इसकी विशेषता क्या है, इसके बारे में। अब देखो चीन के रिलेटेड यहाँ पे दो से तीन क्वेश्चन बनते हैं, मैं तीनों क्वेश्चन आपको बता देता हूँ थोड़ा थोड़ा, जिससे आपको चीज़ें समझ में आए। पहला एक क्वेश्चन जो पीछे एग्जाम्स में कई बार देखा गया, ये आता है कि चीनी इतिहास लेखन है क्या भैया, वो बताओ, ठीक है, चीनी इतिहास लेखन है क्या वो बताओ, पहला एक क्वेश्चन रहता है। दूसरा यहाँ पे क्वेश्चन था कन्फ्यूशियसवाद का, कि कन्फ्यूशियसवाद ने प्राचीन इतिहास लेखन में किस तरह से प्रभावित किया ये बताओ, ठीक है, या पूर्व आधुनिक चीन के अंदर में किस प्रकार का इतिहास लेखन था ये बताओ। दो क्वेश्चन हो गए। तीसरा यहाँ पे जो क्वेश्चन बनता है इनकी विशेषताओं का बनता है, तो तीनों के अंदर में अलग अलग चीजें लिखनी है। विशेषता वाला यहाँ पर पूछा गया तो हम इसकी विशेषता बात करेंगे। तो दो क्वेश्चन जो रहा ना, कन्फ्यूशियसवाद क्या है और चीनी इतिहास लेखन क्या है, वो दोनों को आप थोड़ा सा जरूर पढ़िएगा क्योंकि कई बार एग्जाम के अंदर में पूछा गया है, आ भी सकता है, ठीक है। अब देखो चीनी इतिहास लेखन की विशेषताएं क्या है, अगर मैं इसके बारे में बात करूँ तो यहाँ पे कहा जाता है कि चीनी जो पारंपरिक इतिहास लेखन का एक विशेष गुण वस्तुपरकता के पर सत, सततता मतलब रियलिटी को दर्शाता है, सत्यता को दर्शाता है, ठीक है, सत्य को दर्शाता है, ये माना जाता है। वो झूठ सच उसमें ये नहीं चलता, उसमें सत्य की बात की जाती है, ये बोला गया है। समाचियन करके एक इतिहासकार थे जिन्होंने समय समय से समय से ही तथ्यों को प्रभावित करने वाली, मतलब जो प्रमाणिकता थे ना, जो भी तथ्य जो इतिहास लिख रहे थे समाचीन, तो जो भी तथ्य थे उनको प्रमाणित करने के लिए, ठीक है, विशेष जोर दिया। उन्होंने बोला जो भी तथ्य आप यूज़ कर रहे हो हिस्ट्री के अंदर में उसको प्रमाणित होना चाहिए, प्रूफ होना चाहिए कि हाँ ये चीज़ इस तरह से हुई थी, उसके बेसिस पर ही आपको तैयार करना चाहिए।
समाचीन की जो इतिहास लेखन की जो प्रवृत्ति थी उसके अंदर में औपचारिकता और दृढ़ शैली को छोड़कर जीवंत रूप में प्रस्तुत किया गया है। मतलब ये नहीं था कि औपचारिकता की किस तरह से फॉर्मेलिटी डन कर रहे हैं या फिर कुछ और चीज़ें, उसको जिस तरीके से घटित हुई थी उसी तरीके से उसको दिखाने की कोशिश की गई है। ठीक है, साथ साथ में कहा जाता है कि चीनी इतिहासकार वांग गु ने समाचीन के विषय में लिखा है। ठीक है, जो वो कहते हैं कि प्रवचन में के शब्दा भंडार, ठीक है, सब शब्दाम्बर, शब्दाम्बर, ठीक है, शब्दाम्बर मतलब क्या, बहुत सारे शब्दों का उपयोग, जिस तरह की चीज़ें घटी थी तो उस तरह के शब्दों का उपयोग करना शब्दाम्बर के बिना सहज होकर करते हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि बढ़ा चढ़ाकर बहुत सारा भर दिया कि ये चीज़ इस तरीके से ऐसा चीज़ करके, ऐसा नहीं था। ठीक है, सियाचिन की जो कल्चर था, लिखने का तरीका था, उसके अंदर में क्या किया जाता था, जो वर्ड टू वर्ड है उसको उठाकर लिखना, जिसके कारण से सही हिस्ट्री लोगों तक पहुँच सके, इसके ऊपर में बात की जाती है। सियाचिन के बारे में, सियाचिन यहाँ पे नहीं है, समाचियन, ठीक है, समाचियन जो है उनके बारे में ये भी कहा जाता है कि चीनी इतिहासकार उसमें बहुत अधिक प्रभावित ही होते थे। जो भी चीनी इतिहासकार थे वो भी उनसे बहुत ज़्यादा इंटरेक्ट हुए, प्रभावित हुए, और तथ्य के से जितना हो सके उतना वो वस्तुगत मतलब वास्तविकता को जोड़ते थे, रियलिटी के साथ में उसको प्रस्तुत करना करने की कोशिश करते थे। इसका ये मेन सोर्स रहता है। मतलब जिस तरह का इतिहास था, जिस तरह का लिखा जाना था, जिस तरह की उसकी तथ्य थे, जो प्रमाण थे, उसको उसी हिसाब से उसको प्रस्तुत करने की कोशिश की जाती थी। ठीक है, इस तरीके से इसको बताया गया है। ठीक है, समझ में आता है दोस्तों। इसके अंदर में नॉर्मली अगर आप बात करोगे, जैसे अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा जब इस क्वेश्चन को आपको समझा रहा था तो यहाँ पे एक माइंड में मेरी चीज़ें आती हैं। हमारे भारत का जो इतिहास है उसने, उसके ऊपर हमने बहुत सारा छेड़छाड़ किया है, बहुत सारा एक्सपेरिमेंट किया है, और एक्सपेरिमेंट हमने खुद से नहीं किया, किसी और ने किया। जैसे अंग्रेज आए तो हमने उनको मौका दिया कि आप हमारे इतिहास को लिखो, ठीक है, आप हमारे इतिहास को लिखो, हमारे इतिहास को पढ़ो। तो अब उनको हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट करना था, क्योंकि हिंदी तो आ नहीं रहा था उनको, तो उन्होंने पूरा उसकी ना जो मतलब कहते हैं ना ऐसी तैसी कर दी इतिहास की। फारसी आए वो भी ऐसी तैसी कर दी, जिसके बाद से जो आज हम पढ़ते हैं ना इतिहास, वो मान लो zero point zero point one one percent का ना ही है, ninety nine point nine percent खत्म हो चुका है। ये प्रॉब्लम है। रीज़न इसका सबसे बड़ा ये है कि हमने दूसरों को दिया इतिहास लिखने के लिए। चीन के अंदर में ये देखा गया कि दूसरे को उन्होंने इतिहास लिखने के लिए दिया ही नहीं, अपने इतिहास को उन्होंने खुद लिखने की कोशिश करी, क्योंकि वो जानते हैं कि क्या इतिहास है उनका, किस तरीके से लिखा जा सकता है। आज के समय में हमारे इतिहास को गलत तरीके से दिखाया जाता है। ठीक है, अगर आप कई सारी बुक्स पढ़ोगे अपने M H I M A history के अंदर में कई जगह पे आपको ऐसा झुकाव मिलेगा जहाँ पे एक तरफा लिखा गया है, जबकि इतिहासकार का काम कभी भी एक तरफा लिखना नहीं होता है। ठीक है, पूरा एकदम न्यूट्रल होकर दोनों चीज़ों को दिखाना होता है कि किस तरीके से चीज़ें चल रही हैं, क्या सोसाइटी का मूड है, ठीक है, किस तरीके से सोसाइटी के अंदर में बिहेवियर है, ह्यूमन नेचर क्या रहा, उसको बारे में बताना होता है। बट यहाँ पर ये सारी चीज़ें हमें देखने के लिए नहीं मिलती हैं। ठीक है, ये समझ में आता है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगला क्वेश्चन आता है आपका मार्क्सवादी विचारधारा से कि मार्क्सवादी विचारधारा है क्या, यहाँ पर इसके बारे में हम बात करते हैं। अगर आप जब मार्क्सवादी विचारधारा के बारे में बात करोगे कि मार्क्सवादी विचारधारा था क्या, किस प्रकार से, तो यहाँ पे नॉर्मली क्वेश्चन बनता है पश्चिम के किन्हीं पांच इतिहासकारों के बारे में पूछा जाता है कि मार्क्सवादी इतिहासकारों के बारे में बताइए, ठीक है। और साथ साथ में ये भी बोला जाता है कि इन पांचों के नाम लिखिए और किन्हीं के दो की कृतियों की विवेचना कीजिए कि किस तरीके से इनका लिखा गया था, ठीक है, इसके बारे में ये रहता है। देखो जब हम इनके बारे में बात करेंगे ना तो काफ़ी सारे जो पश्चिम के इतिहासकार हैं उन ये आ जाता है यहाँ पर, आप उनके बारे में यहाँ पे बता सकते हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देखोगे जब पश्चिम के हम इतिहासकारों के बारे में बात करते हैं तो हमारे भारत के भी बहुत सारे मार्क्सवादी इतिहासकार थे जिन्होंने इसके ऊपर में अपनी मतलब अपनी टिप्पणी करी, अपनी उसके बारे में बोला। पर यहाँ पे हम उनके बारे में नहीं बोलते हैं क्योंकि हम उनके बारे में नहीं पढ़ते। यहाँ पे सीधा हम वेस्टर्न जो फिलोसोफर थे उनके बारे में यहाँ पे हम बात करते हैं कि किस प्रकार के वो थे, किस प्रकार से उन्होंने क्या चीज़ें लिखी हैं, उसके बारे में हम यहाँ पे स्टडी करते हैं। आप अगर देखो वेस्टर्न फिलोसोफर की अगर आप बात करोगे, उसको उसके हिसाब से देखोगे तो यहाँ पे आर एस टॉरी करके आते हैं जो कहते हैं कि अर्लियर हिस्ट्री के अंदर में किस प्रकार से वर्क करने का ट्रेडिशन था, क्या किस तरीके से किया जा रहा था, उसके बारे में वो बताते हैं। मैक्स वेबर आते हैं, वो बताते हैं, ठीक है। प्रो प्रोटेस्टिज्म करके यहाँ पे आते हैं, वो भी यहाँ पे बताते हैं, ठीक है। कम्युनिस्ट के great power of the Britain के अंदर में जो जो सीबीजीपी करके बन रहा था उसके अंदर में किस तरीके से चल रहा था, कम्युनिस्ट किस तरह से रूल कर रही थी, ठीक है। मार्क्सवादी का झुकाव किस प्रकार से था साम्यवाद की तरफ, ये भी देखा जाता है। क्रिस्टोफर हिल करके आते हैं, वो भी यहाँ पे अपनी विचारधारा रखते हैं। साथ में ईपी थॉम्पसन आते हैं, ये भी अपनी विचारधारा रखते हैं। उन्नीस सौ छप्पन में जो हंगारिया के अंदर में रेवोल्यूशन हुआ उसके अंदर में किस तरह से ब्रिटिश मार्क्सिस्ट का रोल रहा, हिस्टोरियंस का रोल रहा, किस तरह से वो कंटिन्यूट करते हैं अपने वर्क को, यहाँ पे इसको दिखाने की कोशिश किया जाता है, ठीक है। The power of the poverty of theory किस तरह से थी, जो गरीब गरीबी की सिद्धांत किस तरह का है, गरीबी गरीबता का सिद्धांत किस प्रकार का रहा, ठीक है। अल्थ्यूसर ने लिखी थी, तो इसके ऊपर में बात की जाती है कि किस तरीके से चीज़ें एक्सप्लेन की कर सकते हैं। तो बहुत सारे इतिहासकार हैं, मतलब अनगिनत इतिहासकारों के बारे में यहाँ पे आप जिक्र कर सकते हो जो मार्क्सवादी विचारधारा को यहाँ पे बोलते हैं, ठीक है। मेनली अगर मैं कुछ नाम बताऊं आपको तो यहाँ पे सबसे पहले आप आर एच टाउरी का ले सकते हो नाम, यहाँ पे मैक्स वेबर हो गए, ठीक है। मैक्स वेबर के बाद में आप बात करो तो यहाँ पे क्रिस्टोफर हिल का ले सकते हो, ईपी थॉम्सन का ले सकते हो, ठीक है। तो इस तरह के कई सारे इतिहासकार हैं। ईपी थॉम्सन करके तो उन्होंने अपनी जो बुक्स लिखी थी the making of the English working class, working class मतलब क्या, जो जो लेबर वर्क है, जो लेबर क्लास है, जो कर रही है, काम करती है, उसके ऊपर में लिखी। तो इसके ऊपर में आप एक्सप्लेन कर सकते हो। ये ऐसे आपके बुक के अंदर में इतना बड़ा दे नहीं रखा है, नॉर्मल सा दे रखा है, तो आप इसको देख कर कर सकते हो अच्छे से। ऐसे मैं आपको ये सजेशन दूंगा इस क्वेश्चन के लिए कि आप इसके लिए गूगल का ज़रूर उपयोग करें। गूगल का अगर आप यूज़ करते हो तो यहाँ पे आप बहुत अच्छे तरीके से इस क्वेश्चन को एक्सप्लेन कर पाओगे। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा था क्वेश्चन नंबर सिक्स, जहाँ पे हम बात करते हैं भारत में सबाल्टर्न अध्ययन की एक टिप्पणी लिखिए।
भारत के अंदर में सबाल्टर्न अध्ययन होता क्या है, ठीक है। सबाल्टर्न अध्ययन को सिंपल सा हम निम्न वर्गीय इतिहास के तौर पे भी जानते हैं, ठीक है। रंजीत गुहा के द्वारा इसको लिखा गया, इसको प्रस्तुत किया गया सबाल्टर्न अध्ययन, जिसका मतलब निम्न वर्गीय निम्न प्रसंग अर्थात सबाल्टर्न स्टडीज के जनक के तौर पर रंजीत गुहा को माना जाता है कि रंजीत गुहा ने सबाल्टर्न अध्ययन किया। अब देखो, एक विचारधारा समाज के अंदर में आई कि यार बड़ा जो अमीर लोग है ना उसके बारे में तो हर न्यूज़ वाले हर मीडिया वाले कवर कर रहे हैं, छोटे लोग जो गरीब लोग जो गरीबों की प्रॉब्लम उसको कवर कौन करे। अगर आज हम एबीवीपी या बीबीसी को बुलाएंगे कि आज भैया हमारी गली में ये प्रॉब्लम, नाली बह रही है, ठीक है, नाली को साफ करने वाला नहीं आता, इतनी गंदगी है, इतना वो है, कूड़े को उठाने वाली गाड़ी नहीं आती है, तो क्या बीबीसी आकर हमारा वो करेगा? एनबीसी आकर जो भी एनसीसी जो भी न्यूज़ है, फॉरेन की न्यूज़ है, जो बड़ी बड़ी न्यूज़ एजेंसी है, जो बड़े बड़े न्यूज़ आउटलेट है, क्या वो आकर हमारे बारे में बात करेंगे? द हिंदू है, वो आकर क्या कभी हमारे गली के बारे में आर्टिकल लिखेगा या ऐसी ऐसी मुसीबत है? कभी नहीं भाई, क्योंकि उसको उससे बेनिफिट नहीं होना, सिंपल सी बात है। वो किसके बारे में लिखेगा कि अडानी ने कैसे घोटाला किया, मोदी के ऊपर क्या चल रहा है, मोदी को गोधरा कांड से कैसे बरी हो गया, ठीक है, तो इस तरह के केसेस पे वो लिखेगा, हिंदू मुस्लिम किस तरह चल रहे हैं, क्योंकि उसको पता है कि वो लोग पढ़ना चाहते हैं, उसके लोग बारे में जानना चाहते हैं। तो रंजीत गुहा ने भी यही देखा कि सबाल्टर्न अध्ययन की जरूरत क्यों भैया, क्योंकि जितने भी इतिहासकार हैं वो बड़े वर्गों के लिए समर्पित हैं, निम्न वर्ग जो निचला तबका है उसके बारे में कोई लिख नहीं रहा, उसके कारण से यहाँ पर निम्न वर्गीय इतिहास की शुरुआत की जाती है, ठीक है, समझ में आते है। एक तरह से नई विचारधारा थी इतिहास लेखन के अंदर में, जिसका मेन मोटिव क्या था कि जो छोटा वर्ग है, जो निम्न वर्ग है, उसको यहाँ से रिलेट करना, उसको रिलेट के उसके बेसिस पे उसको केंद्र बिंदु मानकर इतिहास को तैयार करना, ये मेन मोटिव रहता है, ठीक है, समझ में आता है ये वाला को टॉपिक। इसको भी मैंने अलग से करवा रखा है, तो इस वीडियो को भी जरूर देखना जिससे आपको चीज़ें समझ में आए और इजीली आप इसको कर सको। क्वेश्चन नंबर हम सेवन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे हम बात करते हैं औपनिवेशिक इतिहास लेखन क्या है। इस धारा से संबंधित तीन महत्वपूर्ण इतिहासकारों की कृतियों की विवेचना कीजिए। देखो, जब हम औपनिवेशिक इतिहास लेखन के बारे में बात करते हैं ना, तो सबसे पहले जो मेन चीज़ होता है कि उपनिवेश पीरियड के अंदर में जब इतिहास लिखा गया, ठीक है, तो हम उसको उपनिवेशिक इतिहास लिखे कहते हैं। उपनिवेशिकों के द्वारा जो इतिहास लिखा गया उनको औपनिवेशिक इतिहास लेखन कहते हैं। इसके अंदर में हम जितने भी सोर्स का उपयोग करते हैं वो सारे अंग्रेज थे जो उस टाइम पीरियड पे लिख रहे थे इतिहास को, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा जाता है कि इस धारा में तीन महत्वपूर्ण इतिहासकारों के बारे में बताइए, तो बहुत सारे इतिहासकार हैं, जैसे आप बात कर सकते हो एच एच विल्सन से, एच एच विल्सन के बारे में आप बता सकते हो कि किस तरह से उन्होंने 1844 में अपनी एक संपादकीय पर टिप्पणी लिखी थी, ठीक है, जिसके अंदर में खुलासा किया था कि विल्सन ने किस पुस्तक के तथ्यात्मक भूलों के द्वारा मतलब क्या चल रहा था, किस तरह का चीज़ें था, किस तरह से सोसाइटी वर्क करती थी उसके बारे में। आप मिल के बारे में बता सकते हो जिसने भारत का भ्रमण कभी नहीं किया था पर उसने बताया कि भारत के बारे में क्या चीज़ें क्या नहीं है। मतलब सोचो ऐसे ऐसे व्यक्ति जो कभी भारत नहीं आए हैं पर भारत का उन्होंने इतिहास लिख दिया।
ठीक है, ये कोई मैं तारीफ नहीं कर रहा, कहने का मतलब क्या, मैं कभी आपसे मिला ही नहीं और आपकी फैमिली के बारे में बोल दूँ कि यार सारे तो एकदम नस्ल वो है, मतलब एकदम ऐसा कहते हैं शोषण करने वाले लोग हैं, ये हैं वो हैं वो हैं फलाना ढिकाना, ठीक है। तो ये चीज़ें तो मतलब सेम चीज़ वहाँ पे मिल जैसे इतिहासकारों ने किया, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे जेम्स मिल जो है वो एक भारतीय इतिहास के ग्रंथों को कई सारे पता है हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया उन्होंने नामक पुस्तक लिखी थी, ठीक है। और जो ये वर्ड है ना हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया, ये कई बार रिफॉर्म किया गया, कई बार ये बुक रिफॉर्म हुई है, मतलब अलग अलग इतिहास के द्वारा, इतिहासकारों के द्वारा इसके अंदर में ऐड किया गया, सब्ट्रैक्ट किया गया, निकाला गया, ऐड किया गया, इस तरह से चीज़ें चली गई हैं, ठीक है। तो जेम्स मिल ने ना एक बुक लिखी जिसका नाम था हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया, जिसके अंदर में वो बात करते हैं कि कैसे कैसे क्या क्या घटना घट रही थी और तीन कालखंडों में बांटकर पूरे इतिहास को पढ़ाते हैं, जिसमें प्राचीन, मध्ययुगीन और भारत का सर्वेक्षण प्रस्तुत किया कि किस तरीके से भारत के अंदर में चीज़ चल रही थी, ये बताने की कोशिश करते हैं वो। अंग्रेजी राज कैसा रहा ये बताने की कोशिश करते हैं। साथ साथ में आप देखोगे चार्ल्स ग्रांट आपको दिख जाएंगे अठारहवीं शताब्दी के अंदर में, जिन्होंने अपने इतिहास लिखा था, ठीक है। उन्होंने चार्ल्स ग्रांट का मेन मोटिव क्या रहा, चार्ल्स ग्रांट की जो पुस्तक थी उसका नाम था observation on the state of society among the Asiatic subject of India. इस तरह करके उन्होंने पुस्तक लिखा जिसके अंदर में उन्होंने ईसाई धर्म के बारे में बोलबाला किया कि ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार कैसे हो रहा है, मतलब एक तरह से मान लो धार्मिक प्रचार की पुस्तक के तौर पे लग रहा था, जिसके अंदर में अंग्रेजी राज्य व्यवस्था और अंग्रेजी ईसाई धर्म के खासियतों के बारे में बता रखा था। तो इस तरीके की चीज़ें यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाती हैं। ये भी टॉपिक इंपॉर्टेंट है, पीछे कई बार जो पैटर्न होता था वो अलग था होता था पूछने का, बट जो अब आ रहे हैं आजकल वो थोड़े अलग पैटर्न पे आ रहे हैं। तो आपको थोड़ा सा जो भी इतिहासकार के बारे में पढ़ो तो उनकी बुक्स का नाम याद कर लेना, बाकी डेट वेट थोड़े बहुत याद कर लेना, और किस तरह के बुक के अंदर में क्या चीज़ें मेंशन की गई है वो थोड़ा बहुत जरूर पढ़ लेना, जिसके बेसिस पे आप बना कर भी कर सको, ठीक है। आजकल ये क्वेश्चन का पैटर्न चेंज होता जा रहा है। क्वेश्चन नंबर एट की ओर बढ़ते हैं। एट वाले में हम बात करते हैं कि भारतीय राष्ट्रवाद पर कैम्ब्रिज स्कूल के मुख्य तर्कों का आलोचनात्मक टिप्पणी कीजिए। अब देखो यहाँ पे जो कैम्ब्रिज स्कूल की विचारधारा है ना, उसके अंदर में भी क्वेश्चन दो तीन तरह से बनते हैं। क्वेश्चन क्या बनता है, सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि कैम्ब्रिज स्कूल की विचारधारा है क्या, उसकी आलोचनात्मक व्याख्या कीजिए, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे ये बनकर आता है कि कैम्ब्रिज स्कूल की राष्ट्रवादी, मतलब जो ये वाला क्वेश्चन है यही बनकर आ जाता है कि कैम्ब्रिज स्कूल के ऊपर में जो मुख्य तर्क थे वो राष्ट्रवादी आधार पर बताइए भैया, राष्ट्रवादी के जैसे जो इतिहासकार थे उन्होंने क्या बोला कैम्ब्रिज स्कूल को लेकर वो बताइए, ठीक है, ये बन जाता है। एक और बनता क्वेश्चन क्या है कि कैम्ब्रिज स्कूल के ऊपर में जो विभिन्न विचारधाराएं थी ना उस समय, अवधारणाएं थी, उसके बेसिस पे आप बताइए। विभिन्न अवधारणाएं कौन कौन से, तो राष्ट्रवाद हो गया, उपनिवेशवाद हो गया, साम्राज्यवाद हो, मतलब जो भी थे उस समय पे, मार्क्सवाद हो गया, उसके बेसिस पे आप बताइए कि कैम्ब्रिज स्कूल की अवधारणा है क्या। कैम्ब्रिज स्कूल है क्या, कोई स्कूल है क्या? कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है, मतलब बाहर विदेश में पढ़ती है। कहाँ पर पढ़ती है कैम्ब्रिज स्कूल, चलिए देखते हैं कितने बच्चों को पता है कि कैम्ब्रिज है कहाँ पर, ठीक है। तो कमेंट करके बताइए कैम्ब्रिज है कहाँ पर। मैं रियली मैं अगर नहीं पता होगा ना तो बहुत बड़ी बात है कि कैम्ब्रिज स्कूल के बारे में नहीं जानते। चलिए हम अपने टॉपिक पे जाते हैं।
कैम्ब्रिज स्कूल, जिसके बारे में हम इस टॉपिक के अंदर में बात कर रहे हैं, एक इतिहासकारों का समूह था जो अलग अलग टाइम पर पब्लिश करता था, एक मैगजीन पब्लिश करता था मान के चलिए, ठीक है, जिसके अंदर में वो इतिहास के अंदर में जो भी चीज़ें हो रही हैं उसके ऊपर में वो बात करती थी। इनका जो झुकाव था 99.9% वो साम्राज्यवाद की तरफ झुकाव था, ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ झुकाव था। इसका सबसे बड़ा रीज़न ये था कि इस विचारधारा के अंदर में जो लोग जुड़े हुए थे वो ज़्यादातर ईस्ट इंडिया कंपनी के पूर्व अधिकारी थे, जिसके कारण से ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा जो भी मूव लिया जाता तो उसको ये अप्रिशिएट करते थे और साम्राज्यवाद के फैलाव को ये मानते थे, साम्राज्यवाद के समर्थक के तौर पे इनको जाना जाता था। साम्राज्यवाद की विचारधारा से काफ़ी हद तक इनकी विचारधारा मेल खाती है, ये भी देखा जाता है। अगर आप राष्ट्रवाद की बात करो तो राष्ट्रवाद ने क्या किया, साम्राज्यवाद का शुरू से विरोध किया था, मतलब क्या कैम्ब्रिज स्कूल का ही विरोध किया। राष्ट्रवाद ने बताया कि राष्ट्र जो साम्राज्यवाद होता है कितना हानिकारक है एक देश के लिए, उसके राइट्स के लिए, उसके मूवमेंट्स के लिए, किस तरह से वो हानिकारक है, ये बताने की कोशिश करता है राष्ट्रवाद। तो यहाँ पे आपका राष्ट्रवाद का एंगल इसमें डालकर बताना है, ठीक है, समझ में आता है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर बढ़ते हैं। उत्तर आधुनिकतावाद क्या है और इस पर इतिहास लेखन के उत्तर आधुनिकतावादी दृष्टिकोण की विवेचना कीजिए। देखिए जो क्वेश्चन नंबर नाइन है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं कल से अपने व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर में कम से कम ना दस बार से ज़्यादा मैंने इस क्वेश्चन को बोला है, बताया है, क्योंकि क्वेश्चन रियली कंफ्यूज करने वाला है। सबसे पहले ना आपको क्वेश्चन का मतलब समझना है। क्वेश्चन का मतलब क्या है, उत्तर आधुनिकतावाद। अभी उत्तर आधुनिकतावाद का मतलब होता क्या है, किसी को पता है क्या कि क्या होता है उत्तर आधुनिकतावाद? चलिए मैं बताता हूँ आपको। आधुनिकतावाद मतलब क्या, मॉडर्नाइजेशन, जहां पर हम नई तकनीकों का उपयोग कर रहे हैं, किस तरीके से हम विकास कर सकते हैं विज्ञान के आधार पर, तकनीक के आधार पर, उसके बारे में हम बात करते हैं। व्यापार किस तरह से हमारा बड़ा हो रहा है, अर्थव्यवस्था किस तरह से हमारी समृद्ध बने, इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं आधुनिकतावाद और मॉडर्नाइजेशन के अंदर में। पर वहीं पर उत्तर आधुनिकतावाद का मतलब क्या होता है कि जब आधुनिकतावाद का एरा खत्म हुआ, जहां पर आधुनिकतावाद खत्म होती है वहां से शुरू होता है पोस्ट एरा, जिसको हम उत्तर आधुनिकतावाद बोलते हैं, ठीक है। तो कई सारे शब्द आएंगे आपके बुक के अंदर में जहां पर उत्तर लगाकर उसका पूरा मतलब चेंज कर दिया जाता है और हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार किस टाइम पीरियड की बात कर रहा है। मतलब क्या वो टाइम पीरियड खत्म होने के बाद जो अगला टाइम पीरियड शुरू हुआ ना, उसको हम पोस्ट मॉडर्नाइजेशन या फिर उत्तर उस तरह से लगाकर हम बोलते हैं कि उत्तर राष्ट्रवाद, उत्तर कैम्ब्रिज स्कूल, इस तरह से हम बोल सकते हैं। मतलब वहाँ पे खत्म होने के बाद जो आगे की प्रक्रिया थी, आगे की स्थिति में क्या हुआ, आगे के टाइम पीरियड में क्या हुआ, आगे के टाइम लैप में क्या हुआ, उसके बारे में आप हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। उत्तर आधुनिकतावाद होता क्या है, जब आधुनिकतावाद खत्म हुआ, आधुनिकतावाद जहाँ से एंड होता है वहाँ से उत्तर आधुनिकतावाद की शुरुआत होती है। उसके टाइम पीरियड के अंदर में कौन सी घटनाएं घटी, किस तरह का हमने तकनीकी विकास किया, क्या क्या कार्य किए, उसके बारे में यहाँ पे हम डिफाइन करते हैं, उसके बारे में हम बोलते हैं, ठीक है, समझ में आता है दोस्तों। यहाँ पर मैं अपनी वीडियो एंड करूँगा। ये हमारा क्वेश्चन पेपर आज का हमारा क्लियर होता है और जो आज का एग्जाम है आपका एम एच आई जीरो थ्री का, आप सभी को मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट. आप सही से अच्छे से एग्जाम दीजिएगा, अच्छे नंबर आए आपके, इसकी मैं कामना करता हूँ। अच्छे नंबर से अच्छे तरीके से एग्जाम दीजिए जिससे अच्छे, आपके अच्छे नंबर बने। और फ्रेंड्स यहाँ पे मैं वीडियो को एंड करूँगा। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.